सभी किसान अपने खेतों में फसल लगाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे किसान होते हैं हमारे समाज में, हमारे आसपास, हमारे गांव में, कि वो अपने दिमाग से कुछ ऐसी पद्धति अपनाते हैं जिससे कि वो दूसरे किसानों से ज़्यादा मुनाफा लेके जाते हैं। तो दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो होगी वो एक प्याज फसल पर आधारित वीडियो है और प्याज फसल की एक ऐसी विधि जो अधिकतर हमारे देश में चार महीने में प्याज तैयार होती है, उसके विपरीत जो ये हमारी विधि है वो मात्र दो महीने या ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर दिन में प्याज तैयार होती है, क्वालिटी अच्छी होती है। और जब इनका निकलने का समय होता है वो समझ लीजिए पूरे साल में सबसे महंगे जो दिन होते हैं, सबसे महंगे जब प्याज का रेट होता है अक्टूबर से और दिसंबर के बीच में, उस वक्त बाज़ारों में जाती है। और पिछले दो वर्षों में काफ़ी किसानों के जीवन स्तर को इस प्याज फसल ने बहुत अप कर दिया है, बहुत आगे पहुंचा दिया है। प्याज फसल की जब हमने तीस जनवरी को बीज डाला था अपने खेतों में, उसकी गोल्टियाँ बनाने के लिए, उसकी छोटे-छोटे बीज बनाने के लिए जो विधि हमारे पास होती है, उस विधि का आज जो हमारा बीज तीस जनवरी को डला था तो वो बीज हमारा खेतों में तैयार हो चुका है। पीछे हमने लगातार आप लोगों को प्याज किस तरह से तैयार करनी, उसके बीज किस तरह से तैयार करना, लगातार वीडियो देते रहे थे। तो आज जो हमारी सीरीज चली आ रही थी उसका ये आखिरी वीडियो होगा। इसके बाद अगर आप लोगों की डिमांड होगी कि इसको अपन स्टोर कैसे करें, क्योंकि आगे इसको फिर अभी दो तीन महीना और रखना है, अगस्त महीने में ये प्याज लगेगी, तो हम आप लोगों को एक स्पेशल वीडियो और बना के दे देंगे। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो प्याज फसल का जो बीज हमारे खेतों में तैयार हो चुका है उसको अपन किस तरह से निकालें, कौन सी अवस्था में वो तैयार है तब निकालें, और उसके बाद उसको किस तरह से उसकी बंधाई करें, उसको कहाँ पे सुखाएं, और उसके बाद फिर स्टोर करने में कोई दिक्कत नहीं आई, कौन-कौन सी छोटी-छोटी सावधानियां बरतनी है हमें, क्योंकि बहुत महंगा बीज आया था अब की दफ़ा और एक एक बीज की कीमत बहुत ज़्यादा है। नमस्कार दोस्तों, मैं Inderpal Yadav स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh Ki Jaan Hamare Kisan चैनल पर। तो दोस्तों, अब बात करते हैं टॉपिक नंबर वन कि अपन को किस अवस्था पर, जब हमारी फसल किस अवस्था पर पहुंच जाए तब उसकी हार्वेस्टिंग करनी है। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊं तो जब आप लोगों की नर्सरी लगभग नब्बे दिन की हो जाए, नीचे की जो गांठें हैं दोस्तों वो ज़्यादा मोटी ना हो, ज़्यादा छोटी ना हो, उनकी जो साइज़ है वो साइज़ आप लोगों को दिख रहा होगा, इस टाइप का साइज़ होना चाहिए। जो ये साइज़ है ये एकदम परफेक्ट साइज़ है। इसमें ज़्यादा अगर मोटी साइज़ बन गया इसका, जो आगे फुटाव निकलेंगे इसमें लगाने के बाद, तो उसमें दो दो तीन तीन अलग से शाखाएं निकलेंगी, तो उससे भी एक प्याज की चार चार पाँच पाँच प्याज बन जाएगी, जिसको कहीं पे दूसड़ बोलते हैं, कहीं पे चोपड़ा बोलते हैं, वो समस्या आएगी।
तो एक दूसरी बात देखनी दोस्तों, इस अवस्था में जो तना है वो तना भी बिल्कुल नरम हो जाता है और साथ ही साथ इसके जो जड़ें हैं वो जड़ें भी नीचे से हट जाती है, ज़मीन छोड़ देती है। वो आराम से ऐसे अपन पकड़ेंगे तो आराम से निकल जाएगा। दोस्तों इनको उखाड़ते वक्त आप लोगों को एक सावधानी रखनी है, इनको आपस में ऊपर नीचे नहीं डालना है। इनकी आपस में ऊपर नीचे डालोगे तो फिर इनकी बंधाई करने में दिक्कत आएगी। तो इसको उखाड़ते वक्त आप इस तरह से उखाड़िए कि एक जुट्टी टाइप बन जाए, जैसे कि ये हमने बना रखी है। आप लोग ध्यान दीजिए, देखिए जैसे उखाड़ी थी, उखाड़ने के बाद इतना जब प्याज हो जाती है लगभग एक से दो किलो के बीच में, तो ऐसे अपन को रख देना है। और उसको या तो आप उसी वक्त बंधाई के लिए आप तैयारी कर लीजिए, या फिर चार पाँच घंटे अगर इसमें धूप भी लग जाती है, जिनके ज़्यादा हरी फालर होती है तो भी कोई दिक्कत नहीं। इसमें आवश्यकता पड़ेगी अब आप लोगों को सूतली की, तो सूतली लीजिए, लगभग आप एक या डेढ़ फीट की सूतली काट लीजिए। उसके बाद उस सूतली को ऐसे निकाल कर और इसको यूँ नीचे रख कर, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों। और जो जिन किसान भाइयों ने पहले दफ़ा ये काम किया है उनके लिए विशेषकर ये सावधानियां बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि इसको काफ़ी लंबे समय तक अपन को स्टोर करना है और बहुत महंगा बीज आया था अब की दफ़ा। अगर थोड़ी बहुत भी गड़बड़ हो गई तो समझ लीजिए आपके सपनों पर पानी फिर सकता है। इस तरह से इसको अपन बांध कर अच्छे से खींच कर और एक जुट्टी बना लीजिए। इस तरह से यूँ बांधिए और फिर इसको यूँ रख दीजिए। जैसे कि हमने ये बांध के रखा हुआ है, ये आज हमने इनकी उखड़ाई की है, तो जो आज उखाड़ा है पीछे पीछे हम इसकी बंधाई कर रहे हैं। दोस्तों अब बताते हैं हम इसको कैसे उखाड़ना। सबसे पहले तो अपने खेत में पर्याप्त नमी जब हो तब इसकी हार्वेस्टिंग स्टार्ट करनी है। अगर खेत सूखा हुआ होगा तो या तो ऊपर से टूटेगी, देखो जैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ, अगर आप लोगों को सूखा हुआ तो दो घटनाएँ घटेंगी, या तो नीचे से इनकी जड़ टूट जाएगी, और जड़ जहाँ से टूट गई तो वो समझ लीजिए फिर आपके खाने के काम आएगा, ना कि दोबारा खेतों में लगाने के काम आएगा जब जड़ी नहीं होंगी। और दूसरा ऊपर से टूट जाएगी। तो सबसे पहले आप अपने खेतों में पर्याप्त नमी रखिए, उसके बाद फिर उखाड़ने का तरीका, अगर नमी है तो ये आराम से जड़ छोड़ी हुई होती है, आराम से निकल जाएगी। तो इसको ऐसे यूँ उखाड़ कर और एक जुट्टी टाइप रखनी है अपन को, ऐसा नहीं ऊपर तले रख देंगे जिससे कि दिक्कत आए बाद में इनको बांधने में। तो ऐसे लगभग एक से दो किलो जब वज़न हो जाए इस टाइप से इनको एक जगह पे रखना है। अब हमने प्याज को उखाड़ लिया है, सूतड़े से अच्छे से उनको बांध लिया है और जितनी भी जुट्टियाँ बना रखी है वो अपने खेतों में है। तो अब इनको अपनी जो ज़मीन है यहाँ पे तो है गीली, तो इसमें सूखेगी नहीं, तो इसको अब दूसरे खेत में शिफ्ट करना है जो सूखा खेत हो। दोस्तों हमने जिस खेत में नर्सरी लगा रखी थी वो गीली मिट्टी है वहाँ पे, तो उसको निकाल के अपने इस खेत में जो सूखा खेत है हमारा उसमें अपन इसको लेके और बहुत अच्छे से इस तरह लगाएंगे। तो इसमें भी सावधानी रखनी है दोस्तों, ये ना हो कि आप इनको दूर दूर लगा दो। अगर दूर दूर लगाया, दिन के अंदर इनकी ये जो प्याज की गंठियाँ हैं ये अगर धूप में आ गई, पूरा दिन इन पे धूप रही, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है इन दिनों में, तो ये सब ख़राब हो जाएगी। तो इसको करना क्या है, सटा के इनको आपस में, क्योंकि ऊपर इनके अच्छे से फालर होता है तो फालर की छाया आ जाएगी। तो जो इस साइड का जो एरिया आएगा उस पर या तो आप मिट्टी चढ़ा दीजिए या फिर इनको किसी भी चीज़ से इनको कवर कर दीजिए जिससे इन पर धूप का जो प्रकोप है वो ना आ पाए। दूसरी बात दोस्तों, इन दिनों में आंधी झंकड़ और शाम के वक्त कभी-कभी बारिश की भी समस्या होती है, तो ये लगभग पाँच दिन से और सात दिन यहीं पे सुखानी है। तो उनको बारिश वगैरह से बचाने के लिए अपन को एक पोलोथीन या फिर कोई भी तिरपाल वगैरह लेके और जब मौसम ख़राब हो उस वक्त इसको ढकना पड़ेगा। तो ये हमने इसके लिए तिरपाल की व्यवस्था कर रखी है और जैसे जैसे हमारा माल इस खेत में आता जाएगा अलग से हम इनके ऐसे ही जितने अपना तिरपाल की जो लंबाई चौड़ाई उसी हिसाब से इसको लगाएंगे, क्योंकि जब मौसम ख़राब होगा उस वक्त इसको ढकने में दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों अगर अभी भी आप लोगों को कोई मन में कोई शंका हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लीजिए, आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी, आपकी शंकाएं दूर की जाएगी, क्योंकि काफ़ी महंगा बीज आया था और एक एक बीज के मैं दोबारा से बोल रहा हूँ अब की बार बहुत कीमत है, क्योंकि बीज बहुत ज़्यादा मार्केट में शॉर्ट होगा। तो जितना हो सके अपने बीज को सुरक्षित रखिए। और आप लोगों को इसके स्टोर के ऊपर अगर जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए, हम इसको किस तरह से स्टोर करेंगे जिससे कि ये दो या तीन महीने तक ख़राब ना हो। जानकारी हमारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।